स्टॉक्स में पावर जनरेशन रिन्यूएबल के जो हाइब्रिड कंपनीज हैं, जिसमें लेगेसी पावर बिजनेस भी है और न्यू एनर्जी बिजनेस भी है, जैसे रिन्यूएबल्स। पावर स्टॉक्स में ओवरऑल काफ़ी करंट आ गया है, अगर मैं ये कह सकता हूँ, पिछले एक डेढ़ महीने से। लेकिन एक स्टॉक जिसने पिछले एक महीने में काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है, नीचे के लेवल से काफ़ी रिबाउंड किया है, वो है JSW Energy. JSW का एक महीने का चार्ट लेके आए डायरेक्टर साहब, आप अपने व्यूअर्स को दिखाना चाहेंगे कि कैसे स्टॉक के अंदर रिबाउंड आया है नीचे के लेवल से, करीब चालीस रुपए पंद्रह सोलह परसेंट एक महीने में चला है। Prashant Jain कंपनी के मैनेजमेंट हमारे साथ जुड़ रहे हैं अपने रिजल्ट्स के बारे में बात करने के लिए और आगे के रोड मैप व्यूअर्स के साथ शेयर करने के लिए। प्रशांत जी गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत शुक्रिया। इस रिजल्ट्स इस वाले क्वार्टर में एक खास बात हमने देखी, नंबर्स जो है आपके एक one off non operational entry की वजह से इम्पैक्ट हुए हैं, वो समझाएं हमारे व्यूअर्स को। और इस क्योंकि नेट प्रॉफिट और जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो तो रिपोर्टेड नंबर होता है, वो अकाउंटिंग एंट्री होती है, ऑपरेशनली जनरेशन रन रेट कैसा चल रहा है ये भी समझाएं।
गुड मॉर्निंग अजय। देखिए, आपने बहुत अच्छी तरह से इसको पुटअप किया। हमारी जो ऑलरेडी जनरेशन है वो इस साल करीब 14% की उसके अंदर में इंक्रीज हमने देखा इस क्वार्टर में एज कंपेयर टू पिछले क्वार्टर सेम ईयर। और इसमें ये जो जनरेशन का इम्प्रूवमेंट है ये प्राइमरीली हमारे एक्विजिशन की वजह से आया और कुछ थर्मल के अंदर में हमारा कैपेसिटी हमारी जो अच्छी चली, लेकिन हमारे को दो जगह जनरेशन के अंदर में थोड़ा बहुत जो हमें इम्पैक्ट हुआ। एक तो हुआ हाइड्रो एसेट में, जो पूरे कंट्री के अंदर में पुअर हाइड्रोलॉजी की वजह से, कम पानी होने की वजह से हमारी जनरेशन कम हुई। और दूसरा एक हमारा एक बाड़मेर में दो तीन यूनिट हमारी ऐसी थी जो कि शेड्यूल मेंटेनेंस में थी, जिसकी वजह से जनरेशन कम हुआ। अदरवाइज परफॉर्मेंस के हिसाब से हमारा जनरेशन बहुत अच्छा रहा। हमारी जो इबिटा है करीब 19% की हमारी बढ़ोतरी थी एज कंपेयर टू पिछले क्वार्टर सेम ईयर, लेकिन इसके अंदर में भी दो तीन वन ऑफ हैं जो कि आने वाले टाइम में रिकूप होंगे। इसमें करीब 30 करोड़ की हमारी ऐसी इबिटा थी जो कि हमारी रिजर्व में चली गई माइत्रा की, क्योंकि उसमें थोड़ा लेट कंसोलिडेशन हुआ रीफाइनेंसिंग कुछ एसपीवीज के होने की वजह से। इसके अलावा 80 करोड़ रुपए का हमारा इबिटा का ऐसा इम्पैक्ट था जो कि अगले दो तीन क्वार्टर के अंदर में हम उसको वापस अपनी बैलेंस शीट में लेंगे। एक तो करीब छियासठ करोड़ का हमारा था हाइड्रो एसेट का और दूसरा करीब हमारा था बाड़मेर में लोअर अवेलेबिलिटी का। क्योंकि ये सब लॉन्ग टर्म पीपीए में है तो ये सारी इबिटा हमारी आ जाएगी, अदरवाइज हमारी इबिटा में 30% की हमारी बढ़ोतरी होनी थी। नाउ पैट के अंदर में जो हमारा थोड़ा सबड्यू रहा है, उसमें पिछले साल 120 करोड़ रुपए का हमको जेपीवीएल से हमारा राइट ऑफ राइट बैक हमने अमाउंट किया था, वो एक इम्पैक्ट था। इसके अलावा हमारी रीफाइनेंसिंग की वन टाइम कॉस्ट थी। इसके अलावा हमारे कुछ और इंटरेस्ट के अंदर में इम्पैक्ट थे जो कि एसेट्स अभी प्रोडक्शन में नहीं गए हैं। इसकी वजह से हमें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के अंदर में ये जो इम्पैक्ट दिखाई दिए हैं, ये नहीं होंगे आने वाले टाइम में। Otherwise like to like operating performance की कंपैरिजन में अगर आप देखेंगे तो बिजनेस ने काफी अच्छा परफॉर्म किया है।
बहुत एक्साइटेड है इस बात को लेके कि आपके रिन्यूएबल्स का किस तरह कुछ मोनेटाइजेशन बहुत जल्द होने वाला है। हमें मालूम चला है कि बहुत सारे प्लेयर्स से आपकी बातचीत भी चल रही है। कुछ हमें इंडिकेशन दें, कुछ टाइमलाइन दें, कुछ बातें रिपोर्ट भी हुई हैं इकोनॉमिक टाइम्स में, कुछ मोनेटाइजेशन मोनेटाइजेशन क्या इस फाइनेंशियल ईयर में हमें मिल सकता है?
देखिए अजय, मैं इस बारे में कोई कमेंट नहीं कर पाऊंगा, लेकिन मैं ये दो कमेंट जरूर करना चाहूंगा। एक, कंपनी के अंदर में स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर्स का काफी इंटरेस्ट है और कंपनी इस वैल्यू अनलॉकिंग को के बारे में सीरियस डिस्कशन स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर्स के साथ में कर रही है, लेकिन वो कितने समय में और कब किसके साथ होगा, जैसे ही ऐसी कोई अपॉर्चुनिटी आएगी हम स्टॉक एक्सचेंज और आप सभी को इमीडिएटली इन्फॉर्म करेंगे।
हाँ जी, मेजर ट्रांसफॉर्मेशन इस साल की शुरुआत में ही आपने अनाउंस किए थे, जो कि आप असेट ऑप्टिमाइजेशन प्लान कर डेवलप भी करने वाले हैं और साथ ही पीएलआई स्कीम के तहत कंपनी को high efficiency wafer module manufacturing capacity develop करने के लिए एक स्पेस भी अलॉट हुई है, एलोकेट हुई है। ये सारे के सारे जो प्लान्स और इनोवेशंस आप स्ट्रैटेजाइज कर रहे हैं, कितने फायदेमंद होंगे और कितने बेनिफिट्स होंगे कंपनी को इन सारे प्लान से?
ये प्रोजेक्ट जो हमको एलोकेट हुआ है पीएलआई स्कीम में एक गीगावाट कैपेसिटी का, ये हम अपने खुद के कंजम्पशन के लिए राजस्थान स्टेट में लगाने वाले हैं और हमारा एक्सपेक्टेशन है कि मार्च 2025 से पहले हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। इसके अलावा जो हमने एसेट ऑप्टिमाइजेशन की आपने अभी बात की थी, वो स्पेसिफिकली मैत्रा एसेट के लिए था और वो हमारा अहेड ऑफ शेड्यूल चल रहा है। हमने जो उसमें 1,650 करोड़ रुपए की ईबिटा की गाइडेंस FY25 की दी थी, हमको लगता है हम उससे काफी पहले उसको अचीव कर लेंगे। हम हमारी जो उसके अंदर में मशीन अवेलेबिलिटी, जब हमने 28 मार्च 2023 को हमने ये एसेट एक्वायर किया था तो 85% की मशीन अवेलेबिलिटी थी और हम 15 अगस्त तक ये 99% की अवेलेबिलिटी को अचीव कर लेंगे। तो हमारे काफी अच्छे एनकरेजिंग परफॉर्मेंस रिजल्ट हमारी ऑपरेटिंग टीम उसमें दे रही है और हमको एक्सपेक्टेशन है कि हम जो हमने स्ट्रीट को गाइडेंस दी है उससे बेटर करेंगे और जल्दी करेंगे।
Prashant ji, एक आखिरी सवाल, आप जरा ये बताइए कि कैश की स्थिति क्या है कंपनी में, दूसरा आप क्या कोई और एक्विजिशंस आपके रडार पर हैं, और ये भी बताइए कि अगर इस फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो कितनी कैपेसिटी एडिशन आप करने जा रहे हैं?
तो इसमें दो चीजें हैं। एक तो हमारा क्वार्टर के एंड में करीब कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स करीब 2,300 करोड़ रुपए के हैं और हमारी जो net debt to EBITDA of operating asset करीब 3.5 टाइम्स है और हम पूरे साल में करीब 2,700 से 2,800 करोड़ रुपए के करीब फ्री कैश हम जनरेट करेंगे, जो कि हमारे ग्रोथ के लिए यूज होगा। और जैसा कि हमने पहले बताया था कि हमारे जो एग्जिस्टिंग कैपिटल एक्सपेंडिचर प्लान चल रहा है, जिसमें हमारी 10,000 मेगावाट की कैपेसिटी को कंप्लीट होने में अनदर 12 से 15 महीने लगने वाले हैं और जिसके अंदर में हम ये सारा कैपिटल एक्सपेंडिचर प्लान यूज करेंगे। गोइंग फॉरवर्ड जो हमारे ये एग्जिस्टिंग कैश और जनरेट हो रहा है और आगे आने वाले टाइम में जो जनरेट होगा, हमारा प्लान है कि हम अपनी कैपेसिटी को FY30 तक 20,000 मेगावाट लेके जाएं, प्लस एडिशनल स्टोरेज कैपेसिटी के ऊपर में हमारा कंसंट्रेशन है। ये हमारे दोनों तरीके से हम उसको देख रहे हैं, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक। तो ऑर्गेनिकली तो जैसे हम, हमारे पास में दो अपॉर्चुनिटी हैं, वो एक है हमारे पास ग्रुप कैप्टिव के अंदर में काफी प्रोजेक्ट्स हैं, प्लस पंप स्टोरेज और बाकी सेकी के प्रोजेक्ट्स। देन इनऑर्गेनिकली भी हमारी कंपनी कंटिन्यूअसली सभी अपॉर्चुनिटीज को इवैल्यूएट कर रही है। हमारा फोकस ये रहता है कि कैसे हम ग्रोथ को जब हम कर रहे हैं, लेकिन हम अपने रिटर्न्स को और इक्विटी आईआरआरस को कॉम्प्रोमाइज ना करें। तो जहां पर जैसे भी कोई अगर अपॉर्चुनिटी मिलती है जिसके अंदर में हमारे को अच्छे रिटर्न मिलते हैं, जैसे अभी आपने देखा कि माइत्रा एसेट के अंदर में हमको काफी अच्छे रिटर्न मिल रहे हैं और ऐसी एक्विजिशन अपॉर्चुनिटी हमको कोई मिलती है तो हम इमीडिएटली उसको उसका एग्रीमेंट कर लेते हैं और हमको लगता है ऐसी कुछ अपॉर्चुनिटी आने वाले समय में हमको मिलती रहेंगी, क्योंकि सेक्टर में काफी कंसोलिडेशन हो रहा है।
ठीक है, ठीक है प्रशांत जी, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए, बहुत अच्छा लगा आपसे बातचीत करके।